हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Doctor's Education Point में। तो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने kriya sharir का क्रैश कोर्स स्टार्ट किया था, जिसके लेक्चर्स मंडे टू फ्राइडे 8 बजे यूट्यूब चैनल पर आते हैं। और हमने प्रीवियस वीडियोस में अपना पेपर 1 का पार्ट ए कंप्लीट कर लिया था, लेकिन आज की वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं पार्ट बी। पार्ट बी के अंदर तुम्हें सिर्फ और सिर्फ 5 टॉपिक पढ़ने हैं, फिर तुम्हारा पेपर 1 पूरा फिनिश हो जाएगा। इसमें पहला टॉपिक आता है होम्योस्टेसिस, जिसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। सेकंड टॉपिक आता है इसके अंदर एक्शन मेम्ब्रेन पोटेंशियल और रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल, और इन दोनों के बीच में एक टॉपिक आता है जो है सेल physiology. और सेल physiology तुमने अपनी 11th क्लास के स्टडीज में अच्छे से पढ़ लिया होगा, इसलिए वो तुम्हें यहाँ पर एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, और जनरली इसके ऊपर भी क्वेश्चन पुटअप नहीं होता है। फिर थर्ड नंबर पर आता है physiology of respiratory system, and fourth topic आता है इसका central nervous system, and last fifth topic आता है इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम। तो वन बाय वन हमें इसको कवर करना है और विद इन 2 वीक्स हम इसको भी कवर कर लेंगे, पेपर 1 हमारा फिनिश हो जाएगा। आज के टॉपिक में हमें स्टार्ट करना है होम्योस्टेसिस के बारे में, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर पहली टर्म दे रखी है इन्होंने होम्योस्टेसिस। इसका मतलब क्या होता है तो जरा समझने की कोशिश करना। देखो, एक होते हैं कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स और एक होते हैं हमारे पास हॉट ब्लडेड एनिमल्स। जो कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं जैसे कि रेप्टाइल्स हुए, जैसे कि लिजर्ड्स वगैरह हुए, स्नेक वगैरह हुए, तुमने देखा होगा जो ठंड होती है जब, तो ठंड में ये जो स्नेक्स वगैरह होते हैं ये हमें दिखाई नहीं देते। जो लिजर्ड्स वगैरह होती है हमारी वॉल पर वो दिखाई नहीं देती, लेकिन गर्मी के मौसम में दोबारा वापस आ जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो ये, अ, कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं ये अपने इंटरनल एनवायरनमेंट को कांस्टेंट नहीं रख सकते बाहर के एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग। जैसे बाहर ठंड हुई तो ये अपनी बॉडी के अंदर हीट प्रोड्यूस नहीं कर सकते, तो इसलिए क्या करते हैं, गर्माई में चले जाते हैं। फिर जब गर्मी का मौसम आता है फिर दोबारा बाहर आ जाते हैं। लेकिन जैसे मंकी हुए, रेट हुए या ह्यूमंस हुए, ये कौन से एनिमल्स होते हैं? ये होते हैं हॉट ब्लडेड एनिमल्स। मतलब ये अपने अंदर के एनवायरनमेंट को, इंटरनल एनवायरनमेंट को कांस्टेंट रख सकते हैं। और यही प्रोसेस अपने इंटरनल एनवायरनमेंट को कांस्टेंट रखना एक्सटर्नल फैक्टर्स के अकॉर्डिंग, इस पर्टिकुलर टर्म को हम बोलते हैं होम्योस्टेसिस। बात समझ आ रही है? अब मैं तुम्हें इसके एग्जांपल्स देकर समझाऊंगा तो तुम्हें और क्लियर हो जाएगा। सपोज करो यह है हमारी ह्यूमन बॉडी, ठीक है। अब ये ह्यूमन बॉडी है तो इसका टेम्परेचर अभी सपोज करो नॉर्मल है, नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर। लेकिन सपोज करो इसका जो टेम्परेचर है वो राइज हो जाता है। ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर क्या होगा? राइज हो जाएगा। और जैसे ही ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर राइज होगा तो जो ब्लड वेसल है वो क्या होंगी हमारी, डायलेट हो जाएंगी। अब तुम एक बात सोचो, तुमने एक मग में दूध लिया, ठीक है, और दूध हो रहा है तुम्हारा बहुत ज्यादा गर्म, तो तुम्हारी मम्मी या तुम भी ठंडा करने के लिए क्या करते होंगे, तुम्हारे पास एक भगोना होगा, तुम क्या करोगे, इस भगोने के अंदर, सॉरी इस तरीके से, इस भगोने के अंदर इसको डालोगे, दूध को थोड़ा सा हिलाओगे, जिसकी वजह से जो हीट है इस दूध के अंदर वो लॉस होगी और वो बाहर निकल जाएगी।
तो ऐसे ही हमारी बॉडी के अंदर होता है। जैसे ये जा रही है हमारी वेंस, ठीक है, तो जैसे ही टेम्परेचर बढ़ेगा ये वेंस थोड़ी सी डायलेट हो जाएंगी, ठीक है। डायलेट होने से क्या होगा, जो सरफेस एरिया है वो बढ़ जाएगा, और सरफेस एरिया बढ़ जाएगा तो क्या होगा, हीट लॉस होना स्टार्ट हो जाएगी। तो जैसे ही हमारी बॉडी का टेम्परेचर राइज होगा, हमारी जो वेसल्स हैं ये डायलेट होंगी और हीट लॉस होना स्टार्ट हो जाएगी एनवायरनमेंट के अंदर। ये मैं तुम्हें एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल कंडीशन बता रहा हूँ, ये हमारी जो फीवर वगैरह होता है उससे रिलेटेड नहीं है, ठीक है, वहां पर एक अलग मैकेनिज्म काम करता है। तो यहाँ से क्या होगा, हमारी हीट लॉस होगी, और हीट लॉस होगी तो हमारा जो टेम्परेचर है बॉडी का वो दोबारा से नॉर्मल हो जाएगा। एक तो ये फंडा होता है। दूसरा फंडा क्या होता है, हमें पसीना आता है। जो स्वेट ग्लैंड होते हैं हमारे वो फ्लूइड सिक्रीट करते हैं, और जैसे ही वो जो फ्लूइड है वो इवेपोरेट्स होते हैं, ये साथ ही साथ अपने क्या ले जाते हैं, हीट को ले जाते हैं। मान लो इस इंसान को गर्मी लग रही है तो क्या होगा, इस पर पसीना आएंगे, और जैसे ही वो पसीने इवेपोरेट होते हैं वो हीट को हमारी बॉडी से बाहर ले जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होगा, हमारी बॉडी से हीट लॉस होगी। और जैसे ही हमारी बॉडी से हीट लॉस्ट होगी इन्वायरमेंट में, हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो फिर दोबारा से नॉर्मल हो जाएगा। बात समझ आ रही है? तो ये जो प्रोसेस चल रही है पूरी, इस पर्टिकुलर प्रोसेस को बोलते हैं होम्योस्टेसिस। ये हॉट ब्लड एनिमल्स कर सकते हैं, कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स नहीं कर सकते, ठीक है। अब इसका एक एग्जांपल और देखो, जरूरी थोड़ी है कि टेम्परेचर बढ़ेगा, हो सकता है कि टेम्परेचर कम हो जाए, टेम्परेचर फॉल हो जाए। तो जैसे ही टेम्परेचर कम होगा हमारी बॉडी का, जो हमारी ब्लड वेसल्स हैं वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाएंगी। जैसे इतनी हमारी ब्लड वेसल्स, तो ये थोड़ी सी और पतली हो जाएंगी। क्यों पतली हो जाएंगी? क्योंकि यहाँ पर हीट का लॉस हो रहा होगा, तो अब हीट का लॉस बिल्कुल बंद करने के लिए थोड़ी और पतली हो जाएंगी, ठीक है। तो और जो सिक्रेट, जो स्वेट ग्लैंड है, ये कोई सिक्रेट भी फ्लूइड नहीं करेंगे। और इसके अलावा जो हमारी बॉडी है वो शिवरिंग करने लगेगी। शिवरिंग का मतलब क्या होता है, हम कपकपाते हैं ना सर्दियों में, तो कपकपाने से क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर हीट जनरेट होती है, और वो जैसे ही वो हीट जनरेट होगी हमारी बॉडी उससे गर्म होने लगेगी, हीट अंदर बनने लगेगी, और जिसकी वजह से हमारी जो बॉडी का टेम्परेचर है फिर दोबारा से नॉर्मल हो जाएगा। मतलब जब हमारी बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा होगा तो हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं वो डायलेट करेंगी और हमें पसीना आएगा, और जब हमारी बॉडी का टेम्परेचर कम हो जाएगा, मतलब हमें ठंड लगेगी, तो हमारी ब्लड वेसल्स कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाएंगे और हम कपकपाने लगेंगे, जिससे हमारी बॉडी के अंदर हीट बनेगी और फिर दोबारा हमारे बॉडी का टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल हो जाएगा। और इस पर्टिकुलर टर्म को ही हम बोलते हैं होम्योस्टेसिस, ठीक है। मैंने इसकी डेफिनेशन लिखी है नेक्स्ट पेज पर, ये लिखा है it refers to the maintenance of constant internal environment of the body. ये क्या है, एक बॉडी के अंदर का जो एनवायरनमेंट है, जिसको हम इंटरनल एनवायरनमेंट बोलते हैं, उसको कांस्टेंट रखना ही होम्योस्टेसिस कहलाता है, ठीक है। अब देखो, अगर हमारी बॉडी का इंटरनल एनवायरनमेंट डेविएट करता है, मतलब अगर हमें ठंड लग रही है, अगर फिर हम शिवर नहीं कर पा रहे, तो क्या होगा, हमें माल फंक्शन या फिर डिसफंक्शन या फिर हमें डिसऑर्डर भी हो सकते हैं। जैसे मान लो गर्मी लग रही है बहुत ज़्यादा, ठीक है, और हमारी बॉडी जो है स्वेट नहीं बना रही, तो हमारी बॉडी के अंदर जो एंजाइम्स वगैरह हैं वो अपना काम करना बंद कर देंगे। लेकिन अगर हमारी बॉडी हीट लॉस कर रही है रेगुलर, तो हमारी बॉडी के एंजाइम्स काम करते रहेंगे, ठीक है। तो ये मतलब होता है होम्योस्टेसिस का। अब बात करते हैं इसके अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स आते हैं, कंपोनेंट्स ऑफ होम्योस्टेटिक सिस्टम। तो पहला आता है इसके अंदर सेंसर, जिसको हम बोलते हैं रिसेप्टर। तो देखो ये काम कैसे करता है, पहले समझने की कोशिश करना। सपोज करो ये है हमारी पूरी एक ह्यूमन बॉडी, और हमारी ह्यूमन बॉडी के अंदर जगह-जगह रिसेप्टर्स लगे होते हैं, ठीक है। तो हमारी बॉडी अभी तो नॉर्मल फंक्शन कर रही है, ठीक है, नॉर्मल फंक्शन कर रही है, कोई भी दिक्कत नहीं हो रही। सपोज करो कोई डेविएशन आया, चलो इसका एग्जांपल लेते हैं। मान लो हमारी बॉडी के अंदर थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो है, थायरोक्सिन टी थ्री टी फोर जो है वो बढ़ गया, ठीक है। अब जैसे ही वो बढ़ गया, उसके अंदर डेविएशन आया, ठीक है, तो क्या होगा, जो सेंसर्स लगे होंगे हमारी बॉडी के अंदर वो डिटेक्ट कर लेंगे कि क्या डेविएशन आया है। तो सेंसर का काम क्या होता है, recognise the deviation in any activity in internal environment. मतलब जो हमारी बॉडी है इसके अंदर कुछ भी डेविएशन आता है वो इसको इजीली डिटेक्ट कर लेगी, और डिटेक्ट करने के बाद ये इंफॉर्मेशन सेंड कर देगी कंट्रोल सेंटर के पास। कंट्रोल सेंटर क्या है, control centre receive the message from receptor and immediate send command to effector. अब जैसे ही टी थ्री हमारी बॉडी के अंदर ज्यादा बढ़ रहा है, T three and T four, तो जो हमारा ब्रेन है, brain hand to hand, message भेजेगा हाइपोथैलेमस के पास कि भैया तुम बना रहे हो T S H R H. T S H R H को जब भी बनाना कम कर दो, क्योंकि T S H R H बनेगा इस, इसकी वजह से तो टी थ्री बढ़ेगा। ये क्या होता है, जब तुम पढ़ोगे एंडोक्राइन सिस्टम तुम्हें समझ में आ जाएगा। मतलब जो हमारा टी एस एच हार्मोन होता है इसके ज्यादा होने की ही वजह से क्या बढ़ता है, टी थ्री बनता है, ठीक है। अब हमारी बॉडी के अंदर टी थ्री ज्यादा बन रहा है, तो ब्रेन को क्या मिला, सिग्नल मिला। तो ब्रेन क्या करेगा, hand to hand effector. Effector का मतलब होता है वो पर्टिकुलर ऑर्गन जो वहां पर एक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर हाइपोथैलेमस एक्ट कर रही है, तो वो हैंड टू हैंड इसको बोलेगा कि तुम टी एस एच बनाना कम कर दो। अगर टी एस एच बनाना तुम कम कर दोगे तो ये ऑटोमेटिकली टी थ्री कम हो जाएगा। तो हैंड टू हैंड जो कंट्रोल सेंटर है ये कमांड भेजेगा इफेक्टर के पास कि भैया इसको कम करो, और फिर क्या होगा, हमारी बॉडी के अंदर टी थ्री नॉर्मल हो जाएगा, फिर दोबारा हमारी बॉडी नॉर्मल फंक्शन परफॉर्म करने लगेगी। अब इसको जो मैंने तुम्हें एग्जांपल बताया है, इसको हम बोलते हैं नेगेटिव फीडबैक। मतलब अगर एक चीज ज्यादा हो रही थी तो उसको कम करवाया, तो इसको हम बोलते हैं नेगेटिव फीडबैक। जगह जगह पर मतलब जनरली हमें नेगेटिव फीडबैक देखने के लिए ही मिलता है। हमारी बॉडी में कुछ ही मैकेनिज्म ऐसे हैं जहां पर पॉजिटिव फीडबैक देखने के लिए मिलता है। वो कैसे है मैं तुम्हें अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, नहीं तो तुम कंफ्यूज हो जाओगे। आई होप तुम्हें इतनी बात समझ में आ गई होगी।
नेक्स्ट पेज पर इफेक्टर के बारे में लिखा है। इफेक्टर क्या करता है, यही इफेक्टर, दिस वन, यही इफेक्टर क्या करता है, रिसीव करता है सिग्नल, ठीक है, कंट्रोल सेंटर से, और या तो एक्सेलरेट कर देगा उस चीज को या फिर उसको इनहिबिट कर देगा। यहाँ दो वर्ड आ रहे हैं, एक्सेलरेट या इनहिबिट, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है इसके अंदर, ठीक है। अब एक्सेलरेट किस कंडीशन में करता है और इनहिबिट किस कंडीशन में करता है, इसी बारे में हमें जानना है, और इसी के ऊपर डिपेंड करता है नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म और पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म, ठीक है। चलो हम बात करते हैं इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। मैकेनिज्म इसका वही है, अगर कुछ भी चेंज आता है तो वो क्या करता है, नॉर्मेंसी क्रिएट करने के लिए या तो इनहिबिट कर देगा चीजों को या एक्सेलरेट कर देगा, depending upon the requirement of the situation. जैसे भी हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट होगी कि किस चीज को हमें बढ़ाना है, किस चीज को हमें कम करना है, तो उसी के अकॉर्डिंग जो हमारा इफेक्टर है वो वर्क करेगा, ठीक है। हम आगे चलते हैं। आगे जो होम्योस्टेसिस होता है ये दो टाइप का होता है, एक होता है नेगेटिव फीडबैक और एक होता है पॉजिटिव फीडबैक। नेगेटिव फीडबैक का मैंने तुम्हें अभी एक एग्जांपल समझा दिया था, अब आगे और एग्जांपल समझाऊंगा। A negative feedback homeostasis mechanism react in a such a way to arrest the change or reverse the change. Negative feedback किस तरीके से काम करता है, जो चेंज हो रहा है उसके उल्टा काम करना। जैसे T3 बढ़ रहा था तो इसका उल्टा क्या होगा, T3 को कम कर दो, इस तरीके से काम करेगा। और पॉजिटिव फीडबैक किस तरीके से काम करेगा कि जो चीज बढ़ रही है उसको और बढ़ाओ। लेकिन तुम सोचोगे हमारी बॉडी में सर इसकी जरूरत कहाँ पड़ती है, तो इसकी जरूरत पड़ती है इन इमरजेंसी सिचुएशन, ठीक है। किस तरीके से पड़ती है अभी आगे जाकर चलकर एग्जांपल दूंगा। मतलब नेगेटिव फीडबैक किस तरीके से काम करता है, जो चीज बढ़ रही है उसको कम करो, या फिर जो चीज बढ़ रही है, सॉरी जो चीज बढ़ रही है उसको कम करो, या फिर जो चीज कम हो रही है उसको और बढ़ाओ, ठीक है। लेकिन पॉजिटिव फीडबैक क्या करता है, जो चीज बढ़ रही है उसको और बढ़ाओ, इसको हम बोलते हैं पॉजिटिव फीडबैक। इसका एग्जांपल मैंने तुम्हें एक बता दिया, टी मतलब हार्मोन्स का, जितने भी हार्मोन्स होते हैं हमारी बॉडी के अंदर वो इस तरीके से रेगुलेट करते हैं। लेकिन यहाँ पर लिखा है मैनी, मतलब मोस्ट ऑफ द हार्मोन्स, लेकिन कुछ हार्मोन्स का एग्जाम्पल आता है जो पॉजिटिव फीडबैक की तरह काम करते हैं। अगला आता है regulation of water balance in body. इसका एग्जाम्पल समझने की कोशिश करना तुम, ठीक है। देखो यहाँ पर, हाँ यहाँ पर देखो जो चार्ट बन रहा है इसी का बन रहा है। हमारी बॉडी के अंदर नॉर्मल लेवल है अभी थायरोक्सिन हार्मोन का, थायरोक्सिन टी थ्री टी फोर का, ठीक है, नॉर्मल है। जब इसका नॉर्मल लेवल है हमारी बॉडी के अंदर तो हमारी बॉडी के अंदर कोई भी डेविएशन नहीं आएगा और नॉर्मल लेवल ही रहेगा किसका, थायरोक्सिन का। लेकिन होता क्या है, हमारी बॉडी के अंदर थायरोक्सिन का लेवल इंक्रीज कर जाता है। अब जैसे ही इसका लेवल इंक्रीज करेगा, जो हमारा हाइपोथैलेमस है, कंट्रोल सेंटर के पास मैसेज जाएगा, वो हाइपोथैलेमस के पास कमांड भेजेगा, वो क्या कर देगा, वो इनहिबिट कर देगा टीएसएच के सिक्रीशन में। अब जैसे ही टीएसएच का सिक्रीशन कम होगा, क्योंकि मैंने तुम्हें क्या बताया, जो टीएसएच हार्मोन होता है इसी से बनता है टी थ्री, टी फोर और थायरोक्सिन, ठीक है, ये तीनों हार्मोन इसी से बनते हैं। तो जैसे ही टीएसएच कम होगा, इसी तरीके से जो हमारा थायरोक्सिन है ये भी कम हो जाएगा और हमारी बॉडी फिर दोबारा से नॉर्मल कंडीशन में आ जाएगी।
और ऐसे ही अगर नॉर्मल लेवल है थायरोक्सिन का और अगर ये डिक्रीज हो जाता है तो स्टिमुलेशन मिल जाएगी इसको, हाइपोथैलेमस स्टिमुलेट करेगा, क्या है कि और बनाओ टीएसएच, जिसकी वजह से क्या होगा, थायरोक्सिन फिर दोबारा से बढ़ने लगेगा, ठीक है। तो हम इसको क्या बोलेंगे, नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म। अब पॉजिटिव का भी एग्जांपल हम देख लेते हैं। पॉजिटिव का एग्जांपल देखो, positive feedback is one to which the system react in such a way to increase the intensity of the change in the same direction. मतलब जो चीज कम हो, मतलब ज्यादा हो रही है उसको और ज्यादा बढ़ाना, उसी की डायरेक्शन में चेंजेस लाना, इसको क्या बोलते हैं हम, पॉजिटिव फीडबैक बोलते हैं इसको। इसका एग्जांपल आता है एक तो ब्लड क्लॉटिंग के टाइम पर जब हमें चोट लगती है तो जो हमारा क्लॉट बनता है उस टाइम पर। दूसरा मिल्क इजेक्शन रिफ्लेक्स और पार्चुरेशन, जब बेबी की डिलीवरी हो रही होती है तो एक हार्मोन बनता है जिसका नाम है ऑक्सीटोसिन, और ऑक्सीटोसिन से क्या होता है, लेबर पेन स्टार्ट होता है। और जैसे ही लेबर पेन होगा तो जो डिलीवरी होती है वो स्टार्ट होती है होना, डिलीवरी होना स्टार्ट होती है इस हार्मोन की हेल्प से। अब सपोज करो ऑक्सीटोसिन एक बार बन गया, मान लो कमांड मिली कि ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन बढ़ाओ, ठीक है, इससे क्या होगा, लेबर पेन होगा, लेबर पेन होगा तो कमांड जाएगा कि लेबर पेन हो रहा है, तो क्या कहेगा, ऑक्सीटोसिन और बढ़ाओ। क्यों? क्योंकि, अ, लेबर पेन हो रहा है और डिलीवरी हमें और जल्दी करानी है, और ज्यादा लेबर पेन होगा ऑक्सीटोसिन रिलीज होने से तो फिर और ज्यादा, अ, कमांड मिलेगी, फिर और ज्यादा ऑक्सीटोसिन मिलेगा, तो ये साइकिल चलती रहेगी जब तक, जब तक डिलीवरी नहीं होती। तो इसको हम बोलते हैं पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म। और ऐसे ही होता है मिल्क इजेक्शन के टाइम पर। मिल्क इजेक्शन के टाइम पर जो हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है वो होता है ऑक्सीटोसिन, ठीक है। अब जैसे ही मिल्क को इजेक्ट करना होगा, इजेक्ट करना जब होता है जब बेबी मतलब निप्पल को टच करता है तब ये रिफ्लेक्स स्टार्ट होता है, और इस रिफ्लेक्स के स्टार्ट होने से क्या होता है, ऑक्सीटोसिन बनना स्टार्ट हो जाता है। तो जब तक वो रिफ्लेक्स उसे मिलता रहेगा ये ऑक्सीटोसिन जब तक बनता ही रहेगा, ठीक है। दो एग्जाम्पल हो गए। अब तीसरा एग्जाम्पल है इसके अंदर ब्लड क्लॉटिंग का। ब्लड क्लॉटिंग का एग्जाम्पल देखो, मान लो हमें चोट लगी, हमारा ये मान लो हैंड है, यहाँ पर एक घाव हो गया, चोट लगी, तो क्या होगा, यहाँ पर क्लॉट बनना स्टार्ट होगा, तो formation of prothrombin activator, prothrombin activator बनेंगे, फिर conversion of prothrombin into thrombin, मतलब एक लेयर लगी खुरंट की, जिसे हम खुरंट बोलते हैं, ठीक है, जो फाइबर्स, फाइब्रस टिश्यू होता है। तो होगा क्या, यहाँ पर एक लेयर बनी, अब क्या होगा, एक लेयर से काम थोड़ी चलेगा, हमें और इसके ऊपर मोटा खुरंट चाहिए, तो ये जो साइकिल है बार बार रिपीट होती रहेगी, बार बार रिपीट होती रहेगी, और बनेगा खुरंट, और बनेगा, और बनेगा, कब तक बनेगा, जब तक बहुत अच्छा खासा एक थिक्का ना बन जाए यहाँ पर, तब तक ये साइकिल रिपीट होती रहेगी। और फिर क्या होगा, फाइब्रिनोजन से फाइब्रिन बन जाएगा और हमारे ब्लड की स्टॉपेज हो जाएगी। तो यहाँ पर भी क्या होता है, पॉजिटिव फीडबैक हमारा काम करता है, ठीक है। तो ये था यहाँ पर हमारा पॉजिटिव फीडबैक के बारे में। आज की वीडियो में बस हम इतना ही रहने देते हैं। अगर तुम्हें होम्योस्टेसिस समझ आया तो प्लीज इस वीडियो को जरूर लाइक कर कर जाना, अपनी प्रॉब्लम मुझसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करना। मेरे चैनल पर विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you so much.